नमस्कार मित्रों, आज मैं बताना चाहूँगा कि मटर के अंदर क्या क्या होता है, उसमें हमें क्या क्या मिलता है क्या क्या इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू है, इस बारे में आज बताना चाहूँगा। तो 100 ग्राम मटर में इक्यासी कैलोरी ऊर्जा होती है, कुल वसा होती है ज़ीरो दशमलव चार ग्राम, संतृप्त वसा ज़ीरो दशमलव एक ग्राम, बहु असंतृप्त वसा ज़ीरो दशमलव दो ग्राम, मोनो असंतृप्त वसा नहीं होती है, कोलेस्ट्रॉल भी नहीं है, सोडियम इसमें पाँच मिलीग्राम है, पोटेशियम इसमें दो सौ चवालीस मिलीग्राम है, कुल कार्बोहाइड्रेट इसमें चौदह ग्राम है, फाइबर इसमें पाँच ग्राम है और शर्करा इसमें, शुगर इसमें छः ग्राम है, प्रोटीन पाँच ग्राम है, विटामिन ए सबसे ज़्यादा है इसमें सात सौ पैंसठ, कैल्शियम पच्चीस मिलीग्राम और vitamin D, vitamin B twelve नहीं है, विटामिन सी चालीस मिलीग्राम है, आयरन इसमें एक दशमलव पाँच मिलीग्राम है, विटामिन बी सिक्स भी इसमें है ज़ीरो दशमलव दो मिलीग्राम, मैग्नीशियम इसमें तैंतीस मिलीग्राम है। चने से मटर कमज़ोर है, चने में ज़्यादा प्रोटीन्स और हमारे लिए उसमें सबसे ज़्यादा कैल्शियम है, इसमें कैल्शियम बहुत कम है। इसका मतलब कैल्शियम की कमी के लिए, हड्डियाँ बढ़ाने के लिए और अच्छी ताकत के लिए मटर की जगह चने का इस्तेमाल किया जाए तो अच्छा है। नहीं शब्दों के साथ बात को विराम दे। नमस्कार, जय हिंद।